हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में और आज आप पढ़ने वाले हैं jpsc mains और JSSC CGL Hindi paper 2 का क्लास। तो आज आप देखेंगे भाषा के विभिन्न रूप, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं रचनात्मक भाषा, राष्ट्रभाषा और राजभाषा, संपर्क भाषा और संचार भाषा। तो इतने टॉपिक्स आज हम लोग कवर करने वाले हैं भाषा के विभिन्न रूप में, ठीक है। ये तो आपको टॉपिक ये वाला लिया जा रहा है जेएसएससी सीजीएल के अनुसार, ठीक है, लेकिन आपको ये सब सारे टॉपिक पढ़ने हैं जेएसएससी जो jpsc mains है उसमें आपको पढ़ने हैं। तो आप कंफ्यूज ना होंगे, क्लास को करते रहिए। आपका यहाँ टोटल क्लास होगा जेपीएससी का, ठीक है। और जेपीएससी का जो है सारे हैंड रिटन नोट्स तैयार किए गए हैं। ओनली इसका जो फी है ऑन ad classes app पे अवेलेबल है सारे कोर्स, ओनली 999 है, यानी कि ट्रिपल नाइन आपको ये कोर्स मिल जाएंगे। अगर जैसे सीजीएल का अगर हिंदी पेपर 2 खरीदते हैं तो 499 में ये आपको दिए जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो देखिए अभी हम लोग पढ़ेंगे भाषा के विभिन्न रूप में राष्ट्रभाषा और राज्यभाषा, ठीक है। तो राष्ट्रभाषा किसी भी राष्ट्र के राष्ट्रभाषा क्या कहलाती है, सबसे पहले अभी हम लोग इसको जानेंगे। तो राष्ट्रभाषा किसी भी राष्ट्र के बहुसंख्यक लोगों द्वारा बोली जाने वाली ना, बोली जाने वाली भाषा क्या कहलाती है, राष्ट्रभाषा। यानी कि जो भाषा को राष्ट्र लेवल पर बोला जाता है ना, वो राष्ट्रभाषा कहलाते हैं। यानी कि जिसकी संख्या, जो भाषा का बोलने वाला का जो मनुष्यों की संख्या अधिक हो वो राष्ट्रभाषा। बहुसंख्यक लोग, बहुत बहुत अत्यधिक संख्या द्वारा बोला जाता है वो भाषा राष्ट्रभाषा कहलाती है, ठीक है। राष्ट्रभाषा पूरे राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है। सारे शॉर्ट नोट्स यहाँ तैयार किए गए हैं, आप इसे मेंस में भी आराम से लिख सकते हैं क्लास करके, ठीक है। राष्ट्रभाषा के संपूर्ण राष्ट्र जो है, राष्ट्रभाषा से संपूर्ण राष्ट्र भावनात्मक रूप से है ना एक सूत्र में बंधे हुए रहते हैं, है ना। भावनात्मक मतलब कि भावना भी वो आ जाता है कि that's my राष्ट्रभाषा, ठीक है। हम इसी में बात करेंगे, इसी में मेरा भावना भी उत्पन्न होगा, ठीक है। जैसे कि हिंदी एग्जाम्पल के लिए ले लें तो हिंदी हमारे राष्ट्र की एक राष्ट्रभाषा है, ठीक है। हिंदी हमारे राष्ट्र की राष्ट्रभाषा है। नेक्स्ट चलते हैं राजभाषा के बारे में जानते हैं। टोटल डिटेल्स में जानेंगे भाई, आगे चलिए सारा डिटेल्स में जानेंगे, ठीक है। राजभाषा, तो राजभाषा को राज्य भाषा भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, राज्य की सर्वप्रमुख भाषा जो राज्य में सबसे अधिक बोली जाती है वह राजभाषा कहलाती है, है ना। जो कहने का अर्थ यह है कि जो भाषा राज्य में सबसे अधिक बोली जाती है वह राजभाषा कहलाती है। नेक्स्ट है, संविधान की धारा 343 का वन अध्याय वन भाग सत्रह के अनुसार हिंदी राजभाषा घोषित किया गया है। तो देखिए, हिंदी जो है राजभाषा घोषित कौन से अध्याय, कौन सी धारा और कौन से भाग के अनुसार किया गया है? तो 343 धारा अध्याय वन और भाग सत्रह के द्वारा इसे ऐड किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। संघ की भाषा जो है हिंदी है और लिपि जो है देवनागरी है, ठीक है। संघ की जो भाषा है क्या है? हिंदी है और लिपि क्या है? देवनागरी है। राजभाषा का प्रयोग मुख्य रूप से होता है कहाँ कहाँ? प्रशासन, न्यायपालिका और कार्यपालिका में। पॉइंट है, भारत राज्यों का एक संघ है, इसलिए गणतंत्र कहते हैं इसे, है ना। इसलिए क्या कहते हैं हम लोग? गणतंत्र कहते हैं। और इसीलिए इसके राज्यों की अपनी अपनी एक राजकीय भाषा है। इसी कारण से कि भाई भारत जो है राज्यों का एक संघ है, मतलब कि बहुत सारे राज्य मिले हुए हैं जिसमें गणतंत्र कहते हैं। इसी इसीलिए इसे क्या कहते हैं? गणतंत्र। और हर एक राज्य के लिए एक राजकीय भाषा है, ठीक है। हर एक राज्य के लिए एक राजकीय भाषा है, ठीक है। जैसे कि निम्न राज्यों की राजकीय भाषा हम लोग देखेंगे, यूपी, बिहार, एमपी, राजस्थान, हरियाणा, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, दिल्ली, छत्तीसगढ़, ये सब जो है, ये इतने आपको मैंने जो राज्य बताया, यहाँ का जो राजकीय भाषा है वो हिंदी है, ठीक है। राजकीय भाषा क्या है? हिंदी। अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड की राजकीय भाषा क्या है? अंग्रेजी है। यही असम में चलते हैं तो असम में जो भाषा है असमी है। आंध्र प्रदेश की भाषा तेलुगु है, उड़ीसा की भाषा उड़िया है। यही कर्नाटक की जो भाषा है क्या है? कन्नड़ है, ठीक है। केरल की भाषा मलयालम, गुजरात की जो भाषा है गुजराती है और यही गोवा की भाषा कोंकण या मराठी है, ठीक है। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि राष्ट्रभाषा और राजभाषा में अंतर क्या है। आपसे प्रश्न पूछ देगा, आप क्या लिखेंगे ना। तो देखिए, राष्ट्रभाषा वो कहलाती है जो सभी वर्गों की भाषा होती है, ठीक है, वो राष्ट्रभाषा। शिक्षित जन की भाषा क्या कहलाती है? राजभाषा। यही चलते हैं दूसरा नंबर पॉइंट, व्यापक क्षेत्र में जो भाषा बोली जाती है वो राष्ट्रभाषा कहलाती है। यही राजकीय कार्यों तक सीमित जो रह जाता है वो राजभाषा कहलाती है। नेक्स्ट है ना, तीसरा जो पॉइंट है, प्रत्येक जन द्वारा मान्य होता है राष्ट्रभाषा, परंतु ये संविधान द्वारा स्वीकृत होती है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट देखते हैं, देश की ही जनप्रिय भाषा है ये, है ना, और ये विदेशी भी हो सकते हैं इसमें।
पांचवा जो पॉइंट है, राष्ट्रभाषा राष्ट्र की अस्मिता की पहचान होती है, है ना। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राजकीय गतिविधियों के माध्यम से यह होती है, ठीक है। जैसे नोट, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान निर्मात्री सभा के निर्णय लिया गया कि हिंदी जो है भारत संघ की राज्यभाषा होगी। तो 14 सितंबर को इसीलिए हिंदी दिवस भी मनाया जाता है और भारत के संविधान में यह निर्णय भी लिया गया था कि हिंदी जो है भारत संघ की राजभाषा होगी, ठीक है। संपर्क भाषा, अब संपर्क भाषा देखते हैं कि संपर्क भाषा क्या कहलाती है। संपर्क भाषा को जन भाषा या सेतु भाषा या वाहन भाषा या फिर व्यापार भाषा कहा जाता है। देखिए संपर्क भाषा और किन किन नामों से जाना जाता है, तो जन भाषा, सेतु भाषा, वाहन भाषा या फिर व्यापार भाषा भी कहा जाता है, ठीक है। संपर्क भाषा उसे कहते हैं जिसे सामान्य रूप से किन्हीं ऐसे व्यक्तियों के बीच प्रयोग हो जिनकी मातृभाषाएं अलग होती हैं, तो वो संपर्क भाषा कहलाती है। जैसे आप यहाँ देखेंगे डॉक्टर पूर्णा पूरन चंद्र टंडन के अनुसार संपर्क भाषा क्या है, तो संपर्क भाषा वो है, उस भाषा से है जो समाज के विभिन्न वर्गों या निवासियों के बीच संपर्क का काम आती है। देखिए संपर्क भाषा वो है जो एकदम गांव देहात है ना, विभिन्न समाज में वो एक संपर्क बनाने का काम करता है, कार्य करता है, वो क्या कहलाता है, संपर्क भाषा कहलाता है, ठीक है। यहीं चलते हैं, डॉक्टर दंगल झालटे के रचित रचना प्रयोजन मूलक हिंदी सिद्धांत और प्रयोग में क्या लिखा है उन्होंने, जो व्यक्ति राज्य से राज्य, राज्य से केंद्र तथा देश व विदेश के बीच संपर्क स्थापित करता हो वह संपर्क भाषा कहलाती है, ठीक है। तो इनके अनुसार क्या हुआ कि जो स्टेट से स्टेट मिल सके, मतलब कि बात कर सके, राज्य से केंद्र बात कर सके, देश से विदेश के बीच एक संपर्क ना संबंध बना सके, तो वो क्या कहलाता है, वो आपका संपर्क भाषा कहलाता है डॉक्टर दंगल झालटे के अनुसार। नेक्स्ट, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार क्या कहते हैं, क्या कहते हैं संपर्क भाषा पे वो क्या टिप्पणी देते हैं। देखिए वर्तमान में अंग्रेजी है ना, वर्तमान में जो अंग्रेजी है संपर्क भाषा का काम कर रही है। अंग्रेजी जो है किस भाषा का काम कर, अंग्रेजी संपर्क भाषा। क्यों भाई? क्योंकि ये जो है ना, आपको कहीं भी चल जाइए ना, देश विदेश, ठीक है, अब कोई भी स्टेट में चल जाइए, अंग्रेजी सारे लोग समझते हैं, ठीक है, है ना, अंग्रेजी सारे लोग समझते हैं। देन ये आप इसे संपर्क भाषा कह सकते हैं। किन के अनुसार? डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार। नेक्स्ट चलते हैं, भारत भारत में लंबे समय से हिंदी जो है संपर्क भाषा रही है, जैसे कि मध्वाचार्य, वल्लभाचार्य, निम्बार्काचार्य, इनके समय में भी हिंदी संपर्क भाषा रही है। संपर्क भाषा कहने का मतलब है कि आप कहीं भी जाइए वो एक दूसरे से कनेक्ट कर देता है। मतलब बात को आप अगर रखें अगला आदमी के पास, है ना, तो वो आपका बात समझ सके, ठीक है। नेक्स्ट, वर्तमान में हिंदी का प्रचार प्रसार रेडियो, टीवी, सिनेमा, समाचार और पत्र पत्रिकाओं के द्वारा हो रही हैं। नेक्स्ट, व्यापार, जन संचार तथा राजनीति की दृष्टि से हिंदी है संपर्क भाषा का पद प्राप्त कर लिया है। समझ आए? अब चलिए संचार भाषा के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त कर लें। संचार का अर्थ होता है सूचना या संदेश, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना, संप्रेषित करना संचार भाषा कहलाती है। मतलब जैसे आज हम भारत में हैं, ठीक है, अगर झारखंड का लें तो झारखंड का रांची में है और फिर हम लोग चल गए देवघर, ठीक है, विश्व प्रसिद्ध है देवघर, ठीक है। तो यहाँ जो है मतलब कि हम रांची से देवघर गए, ठीक है, कोई सूचना लेकर, संदेश लेकर, तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना, कोई संदेश है जो मुझे उन तक पहुंचाना है, देन ये क्या है, संचार भाषा है, ठीक है। वर्तमान में जैसे कि अभी क्या है, व्हाट्सएप पे कोई चिट्ठी आया, ठीक है, हम तुरंत सेंड कर दिए अपने भाई को, अपने दोस्तों को, अपने परिवार में, ठीक है, समाज में, कहीं भी हो, एक ग्रुप क्रिएट है तो आप उसे तुरंत संचार कर देते हैं, है ना। जैसे अभी भी है और वर्तमान में टेलीफोन हो गया, रेडियो हो गया, कंप्यूटर, इंटरनेट, इंटरनेट में व्हाट्सएप वगैरह सारे चीज आ जाते हैं, ठीक है। संचार वह जो है किया जा रहा है भाषा का उसके द्वारा, है ना, सारे चीज होते हैं। जैसे आप मैच ही देख रहे हैं तो मैच में भी देखिए आजकल विभिन्न प्रकार के लैंग्वेजेस आ गए हैं, है ना, डिफरेंट प्रकार के, तो जिनको जो मन है वो भाषा में आप क्रिकेट भी आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका संचार के माध्यम से हिंदी में इंग्लिश शब्दों का बोलबाला हुआ है, है ना। देख लीजिए, संचार के माध्यम से क्या हुआ है ना, हिंदी में इंग्लिश शब्दों का बोलबाला हुआ है। बहुत सारे ऐसे आप व्हाट्सएप पे भी चैट करते हैं तो आपको ये पता नहीं रहता ना हिंदी में इंग्लिश बोला जाता है, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी की मिली-जुली भाषा ने आधुनिक समय में हिंग्लिश का रूप दे दिया है, ठीक है। आप लिखते हैं हिंदी, है ना, आपको ऐसा लगता है कि आप लिख रहे हैं हिंदी, लेकिन वो इंग्लिश में लिखाता है, तो उसे क्या कहते हैं, जैसे कि मुझे, है ना, यहाँ देख लीजिए, मुझे, है ना, इंग्लिश लिख रहे हैं, इंग्लिश लिख रहे हैं, लेकिन आप हिंदी भी लिख रहे हैं, तो ये हो गया इंग्लिश। मुझे सुबह सुबह ब्रेकफास्ट अच्छा लगता है, तो ये है ना मुझे, तो मुझे आप इंग्लिश में लिख रहे हैं लेकिन हिंदी ही है, तो उसको इंग्लिश कहा जाता है। और ये आजकल व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, सारे जो है ना सोशल मीडिया वगैरह, इंटरनेट जितने भी है, ये बहुत ज़्यादा बोलबाला हुआ है इसका। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि संचार भाषा की विशेषताएं क्या-क्या होती हैं, ठीक है। तो ये पूरा हम लोग इसका जानकारी प्राप्त करेंगे। जैसे जो फर्स्ट पॉइंट है इसका क्या है, मध्यम अनुरूपता। संचार माध्यम की भाषा के स्वरूप का आधार प्राप्तकर्ता अथवा संग्राहक है, ठीक है। पॉइंट है मुद्रित भाषा एवं लिखित भाषा जो है समाचार पत्रों की भाषा है। तो बात है कि मुद्रित भाषा, ठीक है, एवं लिखित भाषा, जो भी बोला गया भाषा है या फिर लिखित भाषा है, वो आजकल क्या चीज़ की भाषा है, तो समाचार पत्रों की भाषा है, ठीक है। जैसे उच्चारित भाषा को रेडियो, टेलीविजन की भाषा भी कहा जाता है। नेक्स्ट है इसका संदेश अनुरूपता। संदेश की अनुरूपता क्या होती है, तो ठीक है ना, संचार प्रक्रिया में अर्थपूर्ण संदेश देना महत्वपूर्ण तत्व होता है और इसको हम लोग संदेश अनुरूपता कहते हैं। जैसे उद्देश्य होते हैं क्या चीज, संदेश अनुरूपता के, शिक्षा देना, है ना, मनोरंजन करना। जैसे बहुत सारे क्लास होते हैं ना, जैसे ऑनलाइन क्लासेस आप कर रहे हो, देन ये क्या शिक्षा देना, वो चीज़ आपसे संदेश अनुरूपता है ना, मनोरंजन करना, जो कॉमेडी वीडियो होता है, को, कोई भी कपिल सोच का और भी बहुत सारे कॉमेडी वीडियो आते हैं, ठीक है। सामाजिक राजनीतिक जागरण करना, राष्ट्रीय प्रेम भाव का संचार करना, ये सब क्या संदेश अनुरूपता। जो संदेश से अर्थपूर्ण संदेश कुछ तत्व उससे कुछ प्राप्त होता है, ठीक है, तो वो अनुरूपता कहलाता है। संदेश प्रसारण के लिए भाषा का निर्धारण अति आवश्यक है और ये होता है। उपदेशात्मक संदेश और मनोरंजनात्मक, ठीक है, संदेश भाषिक संरचना में परिवर्तन पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है समय समय से प्रभावित भाषिक संरचना, जैसे 24 घंटा में घटित महत्वपूर्ण घटनाओं को समाज समाचार पत्र में वो निहित सीमा कॉलम में ही देने होते हैं, ठीक है। मतलब 24 घंटा के अंदर कोई घटना घटित हुई है तो ये उस टाइम दे दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए बोधगम्यता, संचार माध्यमों में भाषा की बोधगम्यता अनिवार्य तथ्य है, ठीक है। जैसे कि बोधगम्य भाषा के संचार के लिए शब्दावली का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए बोधगम्य, जो आप भाषा को अच्छे से बोध यानी कि समझ सकते हैं, ज्ञान हो उसके बारे में, तो इसके लिए क्या प्रयोग होता है, वो शब्द प्रयोग होता है, ठीक है। तो इसमें शब्द प्रयोग होता है, शब्द आपको समझने लायक होगा तभी तो बोधगम्य होगा भाई, ठीक है। और देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, भाषा की बोधगम्यता के लिए सरल शब्दावली, सहजता, संक्षिप्तता और परिभाषिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। भाई एकदम सरल भाषा का यूज किया जाएगा, उपयोग किया जाएगा, तब तो आप समझेंगे ना। हम्म, चलिए आधुनिकीकरण का बात करते हैं अब हम लोग इसमें। तो यह संग्राहक तक नवीन गतिविधियों की सूचना पहुंचाते हैं। नित्य आविष्कृत वस्तुओं की ग्रहण शक्ति संचार भाषा में ही यह होती है। नेक्स्ट चलते हैं, रचनात्मक भाषा क्या कहलाती है। ठीक है, अभी हम लोग जानेंगे रचनात्मक भाषा के बारे में। तो देखिए, वह भाषा जिसमें साहित्य एवं पत्र पत्रिकाएं रची जाती हैं रचनात्मक भाषा कहलाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, रचनात्मक भाषा को साहित्य भाषा भी कहा जाता है। ठीक है, रचनात्मक भाषा को और क्या किस नाम से जाना जाता है, तो साहित्य भाषा के नाम से भी जाना जाता है। पॉइंट है, रचनात्मक भाषा साफ सुथरी होती है। कैसी होती है? साफ सुथरी, जिसमें समझने में बल का प्रयोग एकदम नहीं होता है, वो क्या कहलाता है? रचनात्मक भाषा कहलाती है। और रचनात्मक भाषा में व्याकरण के नियम से बंधे होते हैं। जो रचनात्मक भाषा होती हैं वो व्याकरण के नियम से बंधे होते हैं, व्याकरण के परे थोड़ा सा भी नहीं जाता है। ठीक है, हिंदी भी एक रचनात्मक भाषा ही है क्योंकि इसमें व्याकरण भी आते हैं। ठीक है, और व्याकरण के अंतर्गत ही होता है कि छोटी की छोटी ई की मात्रा कहाँ लगाना है, छोटी ऊ की मात्रा कहाँ लगाना है, बड़ी ई की मात्रा कहाँ लगाना है, बड़ी ऊ की मात्रा कहाँ लगाना है, इस प्रकार से समझने होते हैं। ठीक है, तो ये व्याकरण के जितनी भाषा हैं सारे व्याकरण के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, और इस भाषा को मानक रूप से स्वीकार किया गया है। कौन सी भाषा को? हिंदी भाषा को। ठीक है, <clears throat> यही चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो रचनात्मक भाषा में अलंकार का भी समावेश और आच्छादन होता है, जिसे गंभीरता से दिखती है। रचनात्मक भाषा का क्षेत्र सीमित होता है। रचनात्मक भाषा का जो क्षेत्र होता है कैसा होता है भाई? सीमित होता है। जैसे जैसे समर्थकों की संख्या बढ़ती है भाषा का क्षेत्र वैसे वैसे बढ़ते जाता है। इसका अर्थ यह है कि जैसे जैसे आदमी बोलने के लिए भाषा को कोई बढ़ता है, इन द सेम वे भाषा उसके क्षेत्र में वैसे वैसे उस क्षेत्र में भाषा का प्रभाव बढ़ते जाता है। ठीक है, और बात चले बात करें कि हिंदी जो है विश्व की त्रिस्तरीय भाषा बन चुकी है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, रचनात्मक भाषा का रूप, बनावट एवं उसका अस्थायित्व का गुण वर्षों तक स्थिर रहता है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आते हैं इन एग्जाम में, क्या चीज़ है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी और कहाँ हुई थी? तो कोलकाता में हुई थी। रचनात्मक भाषा के बारे में थोड़ा सा और जानकारी प्राप्त कर लें कि इस भाषा में परिवर्तन की कोई गुंजाइश नहीं है। जहाँ रचनात्मक भाषा हो गई, एक बार सिलेक्टिव हो गई, तो उसे कभी भी चेंज नहीं किया जा सकता है। जैसे कि आम बोलचाल की भाषा ना थोड़ी उससे भिन्न होती है।
रचना रचनात्मक भाषा के दो रूप होते हैं, ठीक है। कौन सा? विशिष्ट साहित्यिक रूप या फिर विशुद्ध साहित्यिक रूप, ये कहा जाता है। और यही लोक साहित्यिक और पत्र पत्रिकाओं का रूप, ये चीज आपको यहाँ बोला जा रहा है। तो विशिष्ट साहित्यिक रूप जो होते हैं, यह साहित्यिक समाज का पथ प्रदर्शक होता है, जिसके आधार पर राष्ट्र का निर्माण होता है। तो यहाँ देखिए ये क्या, क्या कह रहा है कि विशिष्ट साहित्यिक रूप यानी कि साहित्य समाज का, कोई भी समाज का ये पथ प्रदर्शक होता है, है ना, और जिसके आधार पर राष्ट्र का निर्माण होता है, ठीक है। कोई भी भाषा हो, जैसे हिंदी राष्ट्रभाषा है, देन उसके अनुसार तो राष्ट्र का निर्माण हुआ ना एक, कि भाई ये जो है हिंदी समुदाय के लोग हैं, है ना। कहने का अर्थ है कि कौन-कौन से स्टेट थे, मैंने ऊपर उपयुक्त जो है उपर्युक्त में बताया था कि इतने सारे स्टेट में हिंदी भाषा बोली जाती है, देन वही है। इस रूप में रचना की गई जो शिक्षित एवं बुद्धिजीवी वर्ग के लिए यह रचना होती है। नेक्स्ट, लोक साहित्य। लोक साहित्य और पत्र पत्रिकाओं का रूप क्या होता है? तो यह रूप जो है लोक साहित्य, बाजार साहित्य, पत्र पत्रिकाओं तथा समाचार पत्रों में यह मिलता है। इस भाषा का जो है आम बोलचाल की भाषा भी प्रयुक्त होती है। इस भाषा में जो विशिष्ट रूप से होता है, एक आम बोलचाल भाषा भी इसमें प्रयुक्त होती है। इसमें जीवन के कड़ा सत्य से भी अवगत कराने की कोशिश किया जाता है, ठीक है। जैसे कि विलियम केरी ने 1816 में, ठीक है, हिंदी के बारे में क्या लिखा था? हिंदी किसी एक प्रदेश की भाषा नहीं है, बल्कि देश में सर्वत्र बोले जाने वाली भाषा। देखिए, हिंदी किसी एक प्रदेश की भाषा नहीं है, ये कौन बोले थे? विलियम केरी ने 1816 में बोला था, ठीक है। देश में सर्वत्र बोली जाने वाली यह भाषा है। ये प्रश्न डायरेक्टली पूछ देता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्या बोले थे, एच टी कोलब्रुक के अनुसार हिंदी क्या है? तो देखिए, पढ़े लिखे तथा अनपढ़ दोनों की साधारण बोलचाल की जो भाषा है वह क्या है? हिंदी है भाई। तो पढ़े या लिखे या अनपढ़ रहे तो सारे लोग बोल ही सकते हैं, तो उसी का यथार्थ नाम हिंदी है, ठीक है। नेक्स्ट जो है, अंग्रेजों ने हिंदी को अपनाने का जो है, अंग्रेजों ने हिंदी को क्यों अपनाया? तो हिंदी का व्यवहारिकता और उपयोगिता, देशव्यापी प्रसार, लचीलापन के कारण अंग्रेजों ने हिंदी को अपनाया था। हिंदी के बारे में धर्म समाज सुधारकों का मंतव्य क्या है? तो देखिए, राजा राम मोहन राय ने क्या बोले थे हिंदी के बारे में? तो देखिए, समग्र देश की एकता के लिए हिंदी अनिवार्य है। हिंदी क्यों अनिवार्य है? ठीक है, समग्र देश की एकता के लिए, मतलब एकजुट रहने के लिए, ब्रह्म समाज समाजी केशव चंद्र ने क्या कहा था इसके बारे में? तो भारतीय एक कैसे हो रचना किया, ठीक है, भारत में हिंदी सभी जगह प्रचलित है, ये चीज उन्होंने बोला था। आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती ने क्या कहा इसके बारे में भाई? हिंदी के सारे ना, हिंदी के द्वारा सारे देश को एक सूत्र में पिरोया जा सकता है। अब कुछ नेताओं का मंतव्य देख लेते हैं, कांग्रेस नेताओं का मंतव्य ऑन हिंदी साहित्य या हिंदी लैंग्वेज के बारे में ना, भाषा के बारे में। तो देखिए, राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा है, है ना। अगर राष्ट्रभाषा ही नहीं रहेगा, राष्ट्र गूंगा ही ना रहेगा, कोई नहीं बोल पाएगा। ये महात्मा गांधी जी बोले थे, ठीक है। हिंदी के प्रश्नों को स्वराज की प्रश्न मानते हैं। देखिए, हिंदी के प्रश्नों को स्वराज की प्रश्न कौन मानते थे? तो ये गांधी जी मानते थे। और गांधी जी ने क्या-क्या बोले हैं भाई, ठीक है, और क्या-क्या बोले हैं? तो राष्ट्र के लिए वह भाषा आसान होनी चाहिए और सरल होनी चाहिए। यानी कि गांधी जी राष्ट्र में जो शर्त, शर्त थी, यानी गांधी जी राष्ट्रभाषा हिंदी रखने के लिए शर्त क्या लिए थे कि ऐसी होनी चाहिए जैसे राष्ट्र के लिए वह भाषा आसान होनी चाहिए। जो भी राष्ट्र के लिए भाषा हो, शर्त था कि आसान होना चाहिए, सरल होना चाहिए। 1918 में हिंदी साहित्य सम्मेलन के इंदौर अधिवेशन में गांधी जी यह बोले थे, हिंदी ही हिंदुस्तान की राष्ट्रभाषा होगी। अब सी राजगोपालाचारी 1918 में क्या बोले थे? हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा तो है ही, यही जनतंत्रात्मक भाषा में राजभाषा भी होगी, ठीक है, यानी कि राजभाषा भी होगा। यह कौन कहे थे? सी राजा गोपालाचारी। नेहरू जी 1928 में क्या बोले भाषा में, भाषा पर देवनागरी अथवा फारसी में लिखी जाने वाली हिंदुस्तानी भारत की राजभाषा होगी। नेक्स्ट, उन्नीस सौ उनतीस में सुभाष चंद्र बोस ने क्या अपना मत दिया? अपनी प्रांतीय भाषाओं की भरपूर उन्नति कीजिए, उसमें कोई बाधा ना डालना चाहिए और नहीं कोई बाधा को सहेंगे, इस प्रकार से उन्होंने बोला था। अनुच्छेद, जो आप राजभाषा और संचार भाषा की बात कर रहे थे, तो सारे अनुच्छेद यहाँ दिया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन तक केंद्रों और राज्यों के बीच संचार की भाषा को लेकर बात कही गई है। तो संचार की भाषा को लेकर कौन से अनुच्छेद, कितने से कितने अनुच्छेद तक बात कही गई है? तो 343 से तीन सौ इक्यावन तक बात कही गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकार किया गया था। अगला पॉइंट है, संविधान में अनुच्छेद 343 से इक्यावन तक राजभाषा के संबंध में व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट, स्मृति को ताजा रखने के लिए 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, भारतीय संविधान में राष्ट्रभाषा का उल्लेख नहीं मिलता है, ठीक है।
यही राजभाषा अधिनियम जो पारित हुआ था उन्नीस में यह पारित हुआ था। राजभाषा नियम 1976 में पारित हुआ था। नेक्स्ट है, अनुच्छेद 343 का व्याख्या हम लोग करते हैं, ठीक है। 343 अनुच्छेद वन का, इसमें क्या है कि भारत संघ की भाषा देवनागरी लिपि में हिंदी होगी, ये चीज बोला गया है। किसमें? 343 के अनुच्छेद वन में क्या बोला गया है? भारत संघ की भाषा देवनागरी लिपि में हिंदी होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, संघ के सरकारी कार्यों में भारतीय अंकों जैसे जीरो, वन, टू, थ्री के अंतर्राष्ट्रीय रूपों में भी यह प्रयोग होना चाहिए। 343 के अनुच्छेद दो में क्या कहा गया है? संविधान लागू होने के 15 सालों तक, है ना, संविधान लागू हो गया, ठीक है, उसके 15 सालों तक यानी कि 75 तक लगभग अंग्रेजी भाषा सरकारी कार्यों में पहले की तरह प्रयोग होती रहेगी। यहाँ क्या कहना है ना कि देखिए कि अंग्रेजी भाषा सरकारी कार्यों में पहले की तरह प्रयोग होती रहेगी। कौन से? अनुच्छेद टू में कहा गया है। अर्थात 26 जनवरी 1950 से 26 जनवरी 1965 तक अंग्रेजी भाषा का एकदम प्रयोग होते रहा था। अनुच्छेद 344 में हिंदी भाषा की व्याख्या क्या करते हैं? तो राजभाषा आयोग के गठन की बात कही गई है। राजभाषा आयोग के गठन की बात कौन से अनुच्छेद में कही गई है? तो 344 के अनुच्छेद में कही गई है, ठीक है। संविधान के प्रारंभ से पांच और दस वर्षों के खत्म होने पर देश के राष्ट्रपति हिंदी के विकास और प्रयोग का जायजा लेने हेतु ये गठन करेंगे। जैसे तीस सदस्यों की समिति की गठन होगी, जिसमें लोक लोकसभा के बीस सदस्य होंगे और राज्यसभा के दस सदस्य होंगे। उपयुक्त यह ना समिति मिलाकर एक रिपोर्ट तैयार करेगा जो कि राष्ट्रपति को यह सौंपेगी और फिर वहां जो है ये प्रारंभ होता है। यानी कि रिपोर्ट जो है सदस्य किसको सौंपती है? राष्ट्रपति। अनुच्छेद 345 में क्या कहा गया है? व्याख्या है हिंदी के बारे में। तो राज्यों की राजभाषाओं का जिक्र है। राज्यों की राजभाषाओं का जितने भी अपने अपने राज्य की अपना राज्य भाषा है तो उसका जिक्र किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, राज्य में सरकारी प्रयोजन के स्थानीय भाषा भाषाओं या हिंदी को अपनाएंगे। जब तक कानून द्वारा कोई प्रबंध नहीं किया जाता, राज्य में अंग्रेजी पहले की तरह सरकारी कामों में प्रयोग होते रहेगी। अभी भी यूज होता है, जैसे आप कोई पुलिस का ट्रेनिंग में चल जाएं, ठीक है, कोई भी पुलिस का अगर ट्रेनिंग में चल जाते हैं तो <clears throat> आप कोई पुलिस का ट्रेनिंग कर रहे हैं तो वहां देखिए लेफ्ट राइट, ऐसा नहीं कहेंगे कि बाएं दाएं बाएं दाएं, ऐसे नहीं कहा जाता है, left right left right left right ऐसे कहा जाता है। पहले लेफ्ट में पैर को फेंका जाता है। और ऐसे भी बहुत सारे अ, <clears throat> अगर ये सिविल गवर्नमेंट जॉब का बात करें, जैसे कि अपना पंचायत लेवल पे ब्लॉक हो जाता है, कलेक्ट्रेट हो जाता है, समाहरणालय हो जाता है, ये सब अगर बात करें तो यहाँ भी अभी बहुत ऐसे वर्ड जो होते हैं ना, इंग्लिश में सारे चीज़ यूज होते हैं, अभी भी यूज होते हैं, तो यही बात कही जा रही है। 346 में क्या है भाई? तो 304 केंद्रों और राज्यों के बीच संचार की भाषा की बात कही गई है। केंद्रों और राज्यों के बीच संचार की भाषा का बात कहा गया है किसमें? 346 में। संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए उस समय जो राजभाषा मौजूद रहेगी वही भाषा और राज्य और संघ के बीच संपर्क भाषा रहेगी। देखिए यहाँ क्या बोला, संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए उस समय जो भाषा मौजूद रहेगी, जो शासक में था, जो भाषा रही थी, वही भाषा ना राज्य और संघ के बीच संपर्क भाषा रहेगी। अगर दो, नेक्स्ट है, अगर दो या दो से अधिक राज्य आपसी सहमति से पत्राचार में हिंदी का प्रयोग करना चाहें तो वो कर सकते हैं। ठीक है, अगर दो या दो से अधिक राज्य अपने में जैसे कि लेटर लिख रहे हैं तो वो हिंदी में आराम से लिख सकते हैं, कोई इसमें बाध्यता नहीं है कि आप तेलुगु में क्यों लिख रहे हैं, हिंदी में क्यों लिख रहे हैं, सारे में अपने से लिख सकते हैं और ये हिंदी में लिख सकते हैं। ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में क्या कहा गया है? राज्यों में दूसरी राजभाषा को लेकर बात कही गई है। राज्यों में दूसरी राजभाषा को लेकर बात कहा गया कि अपना अपना राज्य का अपना अपना भाषा होगा भाई। अगर किसी राज्य का जन समुदाय द्वारा बोली जाने वाली भाषा को शासकीय मान्यता प्रदान करने की मांग की जाती है, ठीक है, तो राष्ट्रपति वह दे सकता है। तो राजभाषा के लिए शासकीय मान्यता कौन सा दे सकता है, कौन दे सकते हैं? तो ये राष्ट्रपति दे सकते हैं। अनुच्छेद 348 उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय और अधिनियम भाषा के बारे में कहा गया है। हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की भाषा अंग्रेजी भाषा होनी चाहिए, ये बात कही गई है। अनुच्छेद तीन सौ उनचास संविधान के प्रारंभ से 15 साल तक के दौरान सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट की भाषा अंग्रेजी के अलावा अन्य भाषा करने हेतु राष्ट्रपति के अनुमति से ही होगा। यानी कि जो एच सी है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, अगर उसमें अंग्रेजी भाषा के अलावा अगर आप चेंज करना चाहते हैं पंद्रह साल तक के दौरान, तो आप राष्ट्रपति के अनुमति के अनुसार कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अनुच्छेद 350 क्या कहता है कि व्यक्ति अपनी परेशानियों में अपनी राजभाषा, ठीक है, आवेदन दे सकता है। मतलब कोई भी परेशानी हो रहा है, अब कोई भी अपना लेटर जो है ना अपने हिंदी भाषा में आप लिख सकते हैं। ठीक है, ये बोला जा रहा है। नेक्स्ट है 350 का क, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए प्राथमिक स्तर में मातृभाषा में शिक्षा देने की व्यवस्था की जाए। देखिए अपनी मातृभाषा में जो प्राथमिक शिक्षा है ना, जैसे कि one to five, one to ten, आप अपनी मातृभाषा में उसको शिक्षा देने का जितना अत्यधिक आप प्रयास कर सकते हैं आप कर सकें, क्योंकि वैसे माइंड डेवलप होता है। अगर आप जैसे कि वन टू फाइव कोई भी बच्चा है, छोटा बच्चा, अगर आप उन्हें वो हिंदी परिवेश में है, उसका जो समाज है, परिवार है, हिंदी परिवेश में है। अगर आप उसको इंग्लिश सिखाना चाहेंगे तो पहले उसका माइंड पे ये लोड जाएगा कि हम ये ये वर्ड क्या चीज़ है। अगर वहीं आप हिंदी में सिखाते हैं तो उसका माइंड बहुत जल्दी डेवलप होगा। लेकिन परंतु आप अगर डायरेक्टली उसको इंग्लिश सिखाते हैं तो वो क्या होता है कि उसका माइंड में एक प्रेशर जाता है, एक दूसरा टाइप क्रिएट होता है, तो जिससे कि उसका माइंड संकुचित हो जाता है। तो जहाँ तक हो कि बच्चे को अपने मातृभाषा में ही शिक्षा दे, जो भी मातृभाषा हो वही भाषा में शिक्षा दे सकते हैं, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन है, हिंदी के विकास के लिए निर्देशों का जिक्र किया गया है, ठीक है। हिंदी के विकास के लिए कुछ निर्देश है, कुछ इंस्ट्रक्शंस है, उसको ये निर्देश दिया गया है, क्या जिक्र है उसका, ठीक है ना। हिंदी भाषा के प्रचार और विकास की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की होगी, ठीक है। हिंदी भाषा के प्रचार और विकास का जिम्मेदारी किसको होगा? केंद्र सरकार को, ये उन्हीं को अधिकार प्राप्त है। नोट है, ये बहुत ज्यादा है। आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा हिंदी भी होगी। देखिए दोस्तों, तो ये जो आपका है टोटल क्लास समाप्त हुआ और आप इसे jpsc mains और जेएसएससी सीजीएल के लिए हिंदी पेपर टू का आप क्लास कर सकते हैं और सारे कोर्स अवेलेबल है on AD classes app, so आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपना मार्क्स को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद वॉचिंग फॉर दिस वीडियो. जय हिंद, जय भारत। और इसी तरह से क्लास आते रहेंगे। So join the AD Jharkhand classes और AD classes app. JPSC mains paper Hindi paper two जो है उसके लिए क्लास अवेलेबल है, वहाँ सारे कोर्स अवेलेबल है। So join the AD classes app और एडी Jharkhand classes, और एडी Jharkhand classes पे सारे क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट मैं अपने सारे स्टूडेंट को दे रहा हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।